दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप कुमार एक बार फिर से आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। पिछले वीडियो में हमने जाना कि किस प्रकार हमारे जीवन में कुछ चैलेंजेस हैं और जो सबसे बड़ी चैलेंज है कि जो हम चाहते हैं अपने जीवन में प्राप्त करना, जो हम हासिल करना चाहते हैं, उन्हें हासिल करने में हमें इनॉर्मस स्ट्रगल करना पड़ रहा है और उसके बावजूद भी कई बार हम उन चीज़ों से महरूम रह रहे हैं। जबकि उसके उलट जिन चीज़ों को हम जीवन में नहीं चाहते वो अनायास हमारे जीवन में शामिल हो जा रही हैं और जिसकी वजह से हमें परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। चाहे वो हमारे फाइनेंशियल एस्पेक्ट हों, चाहे वो हमारे रिलेशनशिप के एस्पेक्ट्स हों, चाहे हमारे प्रोफेशनल एस्पेक्ट्स हों या फिर हमारे हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ हों, इन सभी के पीछे कारण क्या है इसका भी हमने जायजा लिया था। और वो कारण जो है वो बेसिकली हैं हमारे थॉट्स। जो नेगेटिव थॉट्स हमारे मन में, जो नकारात्मक विचार हमारे मन में उत्पन्न होते हैं, जो हमें ड्रैग करते हैं और हमें अप्रोप्रिएट एक्शन लेने से रोकते हैं। ऐसे में जब तक हम उन नकारात्मक थॉट्स को पूरी तरह से एलिमिनेट ना कर दें, पूरी तरह से निकाल बाहर ना करें और उसकी जगह सकारात्मक थॉट को इम्प्लांट ना कर दें, तब तक हम पूरी ऊर्जा के साथ अप्रोप्रिएट एक्शन लेने में नाकामयाब रहेंगे। और एक खास ट्रूथ है कि अगर हम अप्रोप्रिएट एक्शन न लें तो हम अप्रोप्रिएट रिजल्ट भी हासिल करने में नाकामयाब रहेंगे। और दोस्तों, हम में से कोई भी नहीं चाहेगा कि इस एकमात्र जीवन में हम अपनी अपेक्षाओं को अधूरा रखकर इस दुनिया से विदा हो जाएं। हम सभी चाहते हैं कि इस एक जीवन में हम अपने वो सारे अचीवमेंट्स, अपने वो सारी ख्वाहिशें पूरी करें, अपने जनरेशन्स के लिए कुछ बेहतर करके जाएं। ऐसे में ये सबसे ज़रूरी पॉइंट है कि हम नकारात्मकता को अपने जीवन से निकालें, नकारात्मक विचारों के साथ हम डील करना सीखें और सही ढंग से अपने आप को रीप्रोग्राम करें ताकि हम सही एक्शन लेते हुए सही रिजल्ट्स हासिल करें। दोस्तों, इसी क्रम में मैंने आपको बताया था हमारे नकारात्मक थॉट्स से अगर हमें डील करना है तो हमें तीन चीज़ों को समझना बहुत आवश्यक है। वो तीन चीज़ें क्या हैं? सबसे पहली चीज़, process of occurring of the thought. वो जो विचार हमारे मन में उत्पन्न हो रहे हैं वो क्यों उत्पन्न हो रहे हैं, कैसे उत्पन्न हो रहे हैं, इन चीज़ों को जानना। दूसरी चीज़ है कि चूंकि वो विचार हमारे मन में उत्पन्न हो रहे हैं तो हमें अपने मन को समझना बहुत आवश्यक है। रिवीलिंग human mind सीक्रेट्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप अपने मन को नहीं समझेंगे, how you would able to deal with it. So दूसरी चीज़ है कि हमें अपने मन को समझना बहुत आवश्यक है। उसके बाद हमें ये भी समझना होगा टेक्निकली कि कैसे हम अपने नेगेटिव थॉट से डील करें, कैसे हम उन नकारात्मक विचारों को पूरी तरह से हैंडल करें, कैसे हम उसके काउंटर पार्ट्स जनरेट करें या क्रिएट करें अपने माइंड के अंदर, और कैसे पूरी शक्ति और पूरी ऊर्जा के साथ अपने लाइफ गोल्स को अचीव करें। सो, इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है human mind.
जब हम अपने मन को बहुत बेहतर ढंग से समझेंगे तभी हम उसके साथ डील कर पाएंगे। और एक खास बात मैं आपको बताऊं, human mind is the most strongest tool in this world. दुनिया में किसी दूसरे स्पीसी के पास इतना विकसित मन और इतना विकसित दिमाग नहीं है। और अगर इस ताकतवर टूल को हम इस्तेमाल करना ना जानें, अगर इसे हम सही ढंग से उपयोग करना ही ना जानें, सो ऐसे में हमें इसकी शक्तियों का उपयोग करना बहुत आवश्यक है और उससे पहले उसे जानना। सो यहाँ पे मैं कुछ पॉइंट्स आपके सामने रख रहा हूँ क्यों human mind को दुनिया में सबसे सबसे शक्तिशाली मन कहा जाता है या सबसे शक्तिशाली दिमाग कहा जाता है। क्योंकि इसके बनने के प्रोसेस में लगभग छः करोड़ साठ लाख वर्ष लगे। लास्ट मास एक्सटिंक्शन के बाद जितने भी स्पीसीज बच गए उन्हीं में से हम एक हैं, होमोसेपियंस। और इस क्रमानुगत जिसको कह सकते हैं एवोल्यूशन के दौर में हमें लगभग लगभग छः करोड़ साठ लाख साल लगे आज तक पहुंचने में। और इतने सालों के, इतने हजारों लाखों सालों के अनुभवों को समेट कर ये हमारा माइंड डेवलप हुआ। और इसके डेवलप होने के पीछे का जो कारण था, जिसको कह सकते हैं जो बेस था, वो था हमारा survival. So it is designed for our survival. हम इस चैलेंजिंग वर्ल्ड में कैसे सही ढंग से जीवित रहें, कैसे हम अपने जीवन यापन करें, कैसे हम अपने जीवन को आगे लेकर चलें, कैसे हम अपने जनरेशन को डेवलप करें, ग्रो करें और कैसे हम एक विकसित जीवन जी सकें। बस यही एक तरह से समझ लें कि मोटो था इस पूरे डेवलपमेंट के डेवलपमेंट प्रोसेस के पीछे। अब यहाँ पे एक छोटी सी पॉइंट मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। देखो, पिछले लाखों हजारों सालों के दरमियान जो हमारे जो सर्वाइवल matrix थे वो बिल्कुल अलग थे। रहने के लिए हमें किसी घर की आवश्यकता नहीं, हम किसी भी केव में रह लेते थे, खाने के लिए कुछ भी मिल गया वही खा लेते थे। और जंगलों में हम एक तरह से समझ लें कि हंटर गैदरर्स की तरह घूमते थे, ठीक किसी अदर जानवर की तरह। लेकिन धीरे धीरे एवोल्यूशन के दरमियान हमें हमने कुछ अपने बदलाव किए, हमने कुछ विकास किए और वहाँ से हमने कुछ चेंजेस किए। और पिछले 100-200 सालों में ये जो चेंजेस हैं ये एक्सपोनेंशियली एक तरह से कहें तो बदल चुके हैं। आज अगर घर की बात हो या शेल्टर की बात हो तो वो केव या चार दीवारी के ऊपर एक छत हमारे सामने वो रिफ्लेक्ट नहीं होता। आज घर की बात जब होती है तो हम सोचते हैं भाई हमारा फ्लैट हो या डुप्लेक्स हो, हमारे पास बंगलो हो या जिसको कह सकते हैं कि सिंप्लेक्स हो, हमारे घर के भीतर जो सुख सुविधा और साजो सामान है वो कैसे होने चाहिए। खाने पीने की बात करें तो पहले के मुकाबले आज हम ज़्यादा विकसित हो चुके हैं। हमारी जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो हमारी नीड्स हैं, वो पूरी तरह से बदल गई हैं। कहने का मतलब मेरा ये है कि आज जो सर्वाइवल matrix हैं वो आज से 500 हज़ार साल पहले के जो सर्वाइवल matrix थे उसके अनुरूप नहीं है, ये बिल्कुल बदल चुके हैं। और आज के इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में अगर आपको सर्वाइव करना है तो ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, आज के जो आज जो विकसित चीज़ें हैं वो हमारे पास होनी बहुत आवश्यक है। अदरवाइज़ कहीं ना कहीं हमारे मन में नकारात्मकता आएगी या हम कह सकते हैं कि हमारे जीवन में हम हमें स्ट्रगल फेस करना पड़ेगा। सो, आज के मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में अगर आपको कोप अप करना है so you have to reprogram your mind. कुछ लोगों ने उसे रिप्रोग्राम करने में सफलता हासिल की और वो सफलतम ऊंचाइयों पे हैं। आज उनके पास वो सारी लग्जरीज हैं, आज उनके पास वो सारे विकसित जिसको कह सकते हैं पैरामीटर्स में वो फिट हैं, या जो सारे विकसित पैरामीटर्स हैं वो उनके जीवन में शामिल हैं।
उनके पास वो सारी लग्जरी है जो शायद आपके मेरे पास ना हो। इसके पीछे का कारण है कि उन्होंने आज के सर्वाइवल matrix के हिसाब से अपने माइंड को प्रिपेयर किया हुआ है, या कहें तो डिज़ाइन किया हुआ है, and accordingly they are acting and achieving their goals. So basic point यह है कि अगर आज के सर्वाइवल matrix से हमें कोप अप करना है तो we have to reprogram it. Now what are the challenges? समस्या क्या है दोस्तों? समस्या है हमारे माइंड की कॉम्प्लेक्स फंक्शनैलिटी। ये जो लाखों सालों में डेवलप हुई टूल है, इसे इसके साथ डील करना इतना आसान नहीं है, until unless you know technically how it works. जब तक आप इसके फंक्शनैलिटी को अच्छे से ना समझ लें तब तक इसके साथ डील करने में आप कामयाब नहीं होंगे। आज हम human mind के उन्हीं परतों को खोलेंगे कि आखिर इसकी फंक्शनैलिटी क्या है, इसके लेवल्स क्या हैं। वैसे तो शास्त्रों में अगर कहें तो इसके चार लेवल्स माने गए हैं। पहला मनस, मनस यानी मन। दूसरा बोध यानी बुद्धि, इंटेलेक्ट। तीसरा अहंकारा, अहंकारा मीन्स ईगो नहीं, अहंकारा का मतलब है inner self image, internal identity. And number four चित्ता, चित्त का मतलब है the very nature of a creature, the deep mind. अगर इन चारों पे चर्चा की जाए तो शायद 15-20 घंटे भी कम पड़ेंगे। ऐसे में टू कट शॉर्ट, मैं आज जो मॉडर्न साइंस जिस तरह से माइंड को डिफाइन करती है उन चीज़ों को, उन पहलुओं को मैं आपके सामने रखूंगा। जो मॉडर्न फाइंडिंग्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और मॉडर्न फाइंडिंग्स के अनुसार माइंड को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया है। और पहला हिस्सा है the Conscious Mind, जिसे हम चेतन मन भी कहते हैं, जो हमारी चेतना का प्रतिनिधित्व करता है। वहीं एक दूसरा हिस्सा है इसका जिसे हम अवचेतन मन या अर्धचेतन मन कहते हैं, या सबकॉन्शियस या unconscious mind भी कहते हैं। यहाँ एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस शब्द है ये एक ही माइंड के बारे में, जिसको कह सकते हैं एक ही माइंड को कहा जाता है। सो ऐसे में कभी-कभी अगर मैं सबकॉन्शियस या अनकॉन्शियस कहूँ, डोंट कंफ्यूज। जब मैं अनकॉन्शियस या सबकॉन्शियस कह रहा हूँ, it means I am talking about the same mind. So ये जो दो लेवल हैं, एक्चुअली ये ऐसा नहीं है कि माइंड के दो हिस्से हैं, एक्चुअली दो फंक्शनैलिटीज़ हैं, दो जिसको कह सकते हैं दो फंक्शंस हैं एक ही माइंड के। हमारा मन दो लेवल पे ऑपरेट करता है और इन ऑपरेशंस के जरिए ही हमारा जीवन चलता है। इन दोनों के, जिसको कह सकते हैं प्रतिभागिता के जरिए, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन बिठाकर ही हमारा मन काम करता है और हमारे जीवन को चलाता है। अब थोड़ा सा इसके फंक्शंस को इलेबोरेट करते हैं। हमारा जो चेतन मन है, बेसिकली ये अपने फाइव सेंसेस के आधार पे काम करता है और हमारी मदद करता है कि बाहरी दुनिया में घट रही घटनाओं को हम परसीव करें। इसके साथ साथ चूंकि हमारा Conscious Mind लॉजिकल और रैशनल होता है, तो बाहरी दुनिया में घट रही घटनाओं के आधार पर उसे रैशनलाइज कर या उसे एनालाइज कर हमें डिसीजन लेने में हमारी सहायता करता है कि इस वक्त ये घटना हमारे सामने घट रही है तो अब मुझे करना क्या है, इसके रिएक्शन में मुझे क्या करना है, और ये निर्णय लेने में हमारा Conscious Mind हमारी सहायता करता है। वहीं जो हमारा sub-conscious mind है वो एक प्रकार का memory स्टोरेज है। जो भी चीज़ें, जो भी पहलू हम बाहरी दुनिया से परसीव कर रहे हैं उसे वो अपने अंदर समाहित कर memory के रूप में उसे स्टोर करता है और उसी के आधार पे वो हमें एक्शन लेने में हमारी सहायता करता है। जब भी हम कोई डिसीजन लेते हैं तो उसे एग्जीक्यूट करने में हमारा अवचेतन मन हमारी सहायता करता है। वो भी अपने पास्ट के memory के आधार पे या पास्ट के अनुभवों के आधार पे जिसे हमने चेतन मन के द्वारा परसीव किया हुआ है। इसके अलावा हमारा अवचेतन मन हमारी आंतरिक दुनिया, हमारे विचारों या ऑटो सजेशंस, हमारे इमोशंस एंड फीलिंग्स को भी कंट्रोल करता है और प्रेजेंट सिचुएशन में हमारे चेतन मन के द्वारा लिए गए किसी भी डिसीशंस को अपने पास्ट की मेमोरीज और अनुभवों के आधार पे सपोर्ट या कॉन्फ्रंट करता है। दोस्तों, जब हमारा अवचेतन मन हमारे किसी भी चेतन मन के निर्णय को समर्थन करता है, उस वक्त हम सकारात्मकता का अनुभव करते हैं और ऊर्जावान होकर पूरे मन से एक्शंस लेते हैं और हमारे रिजल्ट्स भी सकारात्मक होते हैं। वहीं जब हमारा अवचेतन मन हमारे किसी चेतन मन के द्वारा लिए गए निर्णय को कॉन्फ्रंट करता है, उस वक्त हम नकारात्मक विचारों और तनाव को अनुभव करते हैं, जिसका प्रभाव सीधे तौर पर हमारे एक्शंस और हमारे परिणाम पे पड़ता है। सो, यहाँ एक बड़ी मुद्दे की बात है कि जब भी आप जीवन में कोई निर्णय ले रहे हैं और आप चाहते हैं कि उस निर्णय को आप एग्जीक्यूट करें, उसे रियलिटी में कन्वर्ट करें, एक्शंस लें, अप्रोप्रिएट एक्शंस लें, तो आपको करना क्या होगा? आपको अपने चेतन और अवचेतन मन के बीच एक कोऑर्डिनेशन फिक्स करना पड़ेगा। यानी आपके डिसीशंस पे आपके अवचेतन मन का कोई भी विरोध ना हो, आपके डिसीजन से आपका अवचेतन मन सहमत हो। अगर आपके इन दोनों लेवल्स ऑफ माइंड के बीच किसी प्रकार का कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा, then you have to face all the struggles in life. चाहे वो फाइनेंशियल स्ट्रगल आपके जीवन में हो, चाहे वो आपके रिलेशनशिप स्ट्रगल्स हों, या आपके प्रोफेशनल स्ट्रगल्स हों, या फिर हेल्थ से रिलेटेड कोई स्ट्रगल हो, अगर किसी भी प्रकार के इन सेगमेंट्स में आपको अगर स्ट्रगल फेस करना पड़ रहा है, what it means there is some kind of conflict between your conscious and subconscious mind. एक एग्जाम्पल से इसे समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, मान लो थोड़ी देर के लिए कि आप इस वक्त मेरे सामने खड़े हो और मेरे हाथ में ये पेन है। अगर मैं इस पेन को आपकी तरफ उछाल दूं, आपकी तरफ इस तरह आपके चेहरे को पॉइंट करते हुए फेंक दूं आपकी तरफ, what action you would take?
इमीडिएटली आप इस पेन को अपनी तरफ आता देखेंगे और आपको लगेगा कि इसकी जो नोक है, इसकी जो नुकीली नीब है, वो आपके चेहरे को चुभ सकती है। तो आप क्या करेंगे, इमीडिएटली स्पॉन्टेनियसली आप अपने हाथ से इस पेन को रोक लेंगे। सो ये होगा आपका एक्शन, ये पूरा इवेंट है। अब इस इवेंट में आप एक चीज़ देखो कि आपने किस प्रकार कॉन्शियस और Sub-conscious mind का इस्तेमाल किया। जैसा मैंने कहा कि Conscious mind अपने पांच इंद्रियों के जरिए बाहरी दुनिया में घट रही घटनाओं को परसीव करने में हमारी मदद करता है और साथ में रैशनलाइज कर, एनालाइज कर उस वक्त हमें क्या निर्णय लेना चाहिए वो उसमें हमारी मदद करता है। और फिर वो कमांड आपके Sub-conscious mind को जाता है, Sub-conscious mind acts accordingly. उस कमांड में हमें, उस कमांड के जैसे वो डिसीजन हमने लिया और वो जो कमांड उसे मिला, कैसे उस डिसीजन को एग्जीक्यूट करना है, ये पूरी तरह से हमारे Sub-conscious mind के कमांड में होता है। अब देखो इस, इस पूरी घटना में आपने किस प्रकार इसका उपयोग किया। आपने अपनी तरफ ये पेन आता हुआ देखा और आपकी आंखों ने, यानी आपकी चेतन इंद्रियों ने इसे देखा कि ये पेन आ रही है और ये नुकीली है, ये मेरे चेहरे को चुभ सकती है। ये पूरा जो रैशनलाइजेशन है, ये जो पूरा एनालिसिस है, आपने इसको किया और वो भी फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड में, और इमीडिएटली ये कमांड गया कि इसे रोकना है। उसके बाद क्या लगता है कि आपने अपनी सूझबूझ के जरिए इस पेन को रोका, यानी कि कॉन्शियसनेस के जरिए, या जिसको कह सकते हैं कि Conscious mind, चेतन मन के जरिए इसको रोका कि हाँ अब ये पेन मेरी तरफ नज़दीक आ रहा है, अब मुझे अब अपने शोल्डर को मूव करना है, फिर मेरे कोहनी को मोड़ना है, फिर अपनी हथेली को खोलना है और अब इसे रोकना है। क्या आपने इस पूरी प्रक्रिया को सूझबूझ के साथ किया या सोच समझ कर किया? एब्सोल्युटली नॉट. जैसे ही आपने ये कमांड दिया कि ये पेन आ रहा है, मुझे रोकना है, स्पॉन्टेनियसली ये रिएक्शन आपके अंदर से निकला और तुरंत ही आपके हाथ के मसल्स एक्टिवेट हो गए और उसके अलग-अलग मसल्स एक्टिवेट होकर हथेली खुल गई और सामने से आपने इसे रोक लिया। सो ये एक पहलू है जहां पे आपने कॉन्शियस एंड unconscious mind का इस्तेमाल किया उस घटना से अपने आप को बचाने के लिए या उस जगह पे प्रॉपरली एक्ट करने के लिए। अब मान लो कि ये जो पेन है, ये पेन ना होकर एक बड़ा सा पत्थर मैं उठाकर आपकी तरफ से फेंक दूं, आपकी तरफ फेंकूं, तो जब मैं आपकी तरफ पत्थर फेंकूंगा उस वक्त भी क्या आप सेम टाइप से या सिमिलर काइंड ऑफ रिएक्शन होगा आपका कि आप हथेली उठाकर उस पत्थर को रोकेंगे? नहीं, क्योंकि वो पत्थर बड़ा है और आपके अवचेतन मन को ये पता है कि अगर हथेली से रोका जाए तो होगा ये कि हथेली मेरी घायल हो जाएगी। तो आप क्या करेंगे, बड़े से पत्थर से बचने के लिए आप पूरी बॉडी को मूव करेंगे। सो ये जो अलग-अलग इवेंट्स में अलग-अलग एक्शंस या एग्जीक्यूशन है, ये कौन तय कर रहा है कि आप अपनी हथेली के मसल्स का यूज़ करेंगे या पूरे शरीर में जितने भी मसल्स हैं उसका यूज़ करते हुए पूरी बॉडी को मूव करेंगे? ये आपका अवचेतन मन कर रहा है। आप उस वक्त चेतना के जरिए कमांड नहीं दे रहे या चेतना के जरिए ये चीज़ें आप नहीं कर रहे हैं कि भाई मुझे पैर मूव करना है, अब कमर हिलाना है, फिर पूरी बॉडी, पूरा शोल्डर, पूरा इस तरह से झुकना, ये पूरी चीज़ें आप सोच समझ कर नहीं कर रहे।
It's a spontaneous response, और जिसको कह सकते हैं a pattern which works accordingly, according to your memories, according to your the information you stored in your subconscious mind. और सबकॉन्शियस कमांड के जरिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं। सो, ठीक इसी तरह हम जीवन में हर पल कुछ ना कुछ निर्णय ले रहे हैं, हर वक्त हम कोई ना कोई डिसीजन ले रहे हैं, हमारे आसपास घटनाएं घट रही हैं और उसके आधार पे हम निर्णय ले रहे हैं कि हमें यहाँ पे अब क्या करना है। और उस वक्त आपका अवचेतन मन आपको सपोर्ट करता है एग्जीक्यूट करने में। लेकिन अगर इन दोनों के बीच में किसी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट हुआ तो फिर क्या इसका असर हो सकता है, इसके रिपरकशंस क्या हो सकते हैं, इसे समझाने के लिए मैं इसी उदाहरण को एक अलग तरीके से आपके सामने रख रहा हूं। मान लो थोड़ी देर के लिए मैंने आपकी जितनी भी memory है, इमेजिन करो मैंने उसको इरेज कर दिया आपके माइंड से, पूरी तरह से जो पास्ट की memory है उसे मैंने हटा दिया, और अब मैं आपके जहन में एक मिस इंफॉर्मेशन डाल रहा हूं। वो मिस इंफॉर्मेशन ये है कि ये जो कलम है ये कलम नहीं है, ये तलवार है। This is not a pen, ये एक तलवार है, एक सॉर्ड है, और ये अगर आपको लगती है तो ये आपके शरीर को आर पार कर सकती है। और जो बड़ा सा पत्थर है वो पत्थर नहीं है, वो रुई की एक, रुई का एक गोला है जो आपके तरफ आपको अगर लग भी जाए तो उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जबकि वो है पत्थर। मैंने जस्ट ये मिस इंफॉर्मेशन आपके अंदर इम्प्रिंट कर दी है, आपके Sub-conscious mind में, आपकी memory में इम्प्रिंट कर दी है, और पुरानी सारी लॉजिकल मेमोरीज मैंने हटा दी। थोड़ी देर के लिए इमेजिन करो, जस्ट टू अंडरस्टैंड कि अगर मिस इंफॉर्मेशन हो, अगर आपका Sub-conscious mind गलत तरीके से प्रोग्राम्ड हो तो क्या हो सकता है। सो, मैंने आपकी memory हटाकर ये नई memory डाल दी कि ये जो पेन है ये तलवार है और ये आपके शरीर के किसी भी हिस्से को आर पार कर सकती है, आपको घायल कर सकती है। वहीं पे जो बड़ा पत्थर है वो रुई का एक गोला है। अब इमेजिन करो आपके रिएक्शंस को, जब मैं ये पेन आपकी तरफ उछालूंगा, चूंकि आपको ये पता है कि ये तलवार है, अब ये पता है कि ये तलवार है और आपके शरीर के आर पार हो जाएगी, तो आप इसे हथेली से कतई नहीं रोकेंगे, कभी नहीं रोकेंगे, क्योंकि आपको पता है कि आपके हथेली में छेद हो जाएगा और आप घायल हो जाएंगे। सो, ऐसे में आप क्या करेंगे, इस, इस पेन को आता हुआ देख आप एक्सपोनेंशियली डर जाएंगे, फियरफुल सिचुएशन में आएंगे और पूरी बॉडी को मूव करेंगे बहुत तेजी से। यानी आप इस पेन से बचने के लिए जितनी एनर्जी की जरूरत है आपको इसे रोकने के लिए, उससे कहीं ज़्यादा एनर्जी आप लगाएंगे या प्रोड्यूस करेंगे ताकि आप इससे बच सकें। क्योंकि अब आपके पास इंफॉर्मेशन है कि this is not a pen, this is a sword, ये तलवार है। वहीं पे जब आपकी तरफ मैं बड़ा सा पत्थर उछालूंगा, चूंकि उसके बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन है this is not a stone, ये एक रुई का गोला है, तो ऐसे में अब आप स्टोन से बचने के लिए कोई भी प्रतिक्रिया नहीं देंगे। आप हंसेंगे और लगेगा यार ये तो रुई का गोला है, ये मुझे क्या, मेरा क्या बिगाड़ सकता है, और असल में वो पत्थर है। तो अब होगा क्या कि वो पत्थर सीधे आकर आपके शरीर को लगेगी और आपको बहुत बदतर तरीके से घायल कर जाएगी।
दोस्तों, कहीं ना कहीं हमारे जीवन में यही हो रहा है। We are misinformed for the new arena, for the new advance world, for this materialistic world. हमें नहीं पता कि यहाँ पे क्या चीज़ तलवार है, क्या चीज़ पत्थर है, क्या रुई है और क्या हमारे लिए खतरनाक है और क्या नहीं। और कई बार ये मिस इन्फॉर्मेशन या जिसको कह सकते हैं negative programming of your mind कहीं ना कहीं हमें स्ट्रगल में झोंक रही है। कितनी बार हमें मिस इन्फॉर्म किया गया है पैसों को लेकर, पैसे का तुम क्या करोगे, बचपन में ही डांट दिए जाते थे हम। पैसा बुरी चीज़ होती है, पैसा बुरी आदतें लेकर आती है। हेल्थ को लेकर, अरे ये बीमारी लग गई अब तो कोई नहीं बचा सकता भाई। कई ऐसी मिस इन्फॉर्मेशन हमारे अंदर डाली गई हैं। हमने कहीं कहानियों में पढ़ लिया कुछ बुरी चीज़ें, हमने कहीं अखबार में नेगेटिव न्यूज़ पढ़ लिया, कहीं कुछ हमने देख लिया, कहीं टेलीविज़न पे देख लिया, किसी रिश्तेदार ने हमें कुछ बता दिया। कई बार वो चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे जहन में पड़ी रहती हैं एज अ memory, और उन्हीं memory के आधार पे आप एक्शंस लेते हैं और कई बार वो नेगेटिव एक्शंस होते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। कई बार मैं देखता हूँ लोगों को कहीं से गुजर रहे हैं, वहाँ से अनफॉर्चुनेटली किसी की डेथ हुई है, लाश जा रही है, अचानक से वो कोई कह कह देता है वहाँ पे जीवन का कोई भरोसा नहीं भाई, कब कौन चला जाए। अब ये memory कहीं ना कहीं हमारे मन में अगर फीड हो गई कि भाई जीवन का कोई भरोसा नहीं, फिर हम जीवन को बहुत कैजुअली लेना शुरू करते हैं, यार इसका क्या भरोसा, कब निकल जाए। वहीं किसी ने कह दिया कि भाई सिकंदर भी खाली हाथ गया, कफन में जेब नहीं होते। तो अब हमें लगता है कि भाई पैसे के लिए हम क्यों स्ट्रगल करें, क्यों मेहनत करें, पैसा क्यों कमाना, पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है। सो, इस हालात में होता क्या है कि हमें जो अप्रोप्रिएट एक्शंस लेने चाहिए आज के इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड के साथ कोप अप करने के लिए, हम वो अप्रोप्रिएट एक्शंस नहीं ले रहे। और जब हम अप्रोप्रिएट एक्शंस नहीं लेंगे तो रिजल्ट भी हमें ऑपोजिट मिलेंगे। सो, अब करना क्या है? इंपॉर्टेंट है कि हम अपने इन दोनों चेतन और अवचेतन मन के बीच एक तारतम्य बिठाएं, एक तालमेल बिठाएं, एक अलाइनमेंट क्रिएट करें। जो हम निर्णय ले रहे हैं उस निर्णय से हम अपने अवचेतन मन को कन्विंस करें कि हमें कैसे सही एक्शंस लेने हैं, और आप वो एक्शंस लेना शुरू करो ताकि मैं ऑटोनॉमस मोड में आकर, यानी कि जिसको कह सकते हैं स्वचालित रूप से मैं उन चीज़ों को हासिल करना शुरू कर दूं, उन चीज़ों को अट्रैक्ट करना शुरू कर दूं, उन खुशियों को एक जैसे हासिल करना शुरू कर दूं जो मेरे जीवन में महत्वपूर्ण हैं, जो मेरे आने वाले जनरेशन्स के लिए महत्वपूर्ण है, जो मेरे बच्चे के लिए महत्वपूर्ण है, जो मेरे लाइफ में आराम और लग्जरी के लिए महत्वपूर्ण है। दोस्तों, कई बार लोग कहते हैं कि भाई देखो ये हाई हाई क्यों कर रहे हो, इतना क्यों, जीवन साधारण रूप से जियो, जीना ही तो है, जो है उसको स्वीकार करो, जितना है उसमें अपने आप को समेट कर चलना सीखो, जितनी चादर है उतने पैर फैलाओ। लेकिन एक बात मैं आपके सामने रख रहा हूं, and don't forget it, you are living in a materialistic world. आप अपने आंखों के सामने चमकते घर, चमकती गाड़ियां और चमकते लोगों को देखकर उस चकाचौंध से अपने आप को बचा नहीं सकते। जब भी आप इन चीज़ों को अपने सामने देखेंगे आपके अंदर एक इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होगा। चलिए, आप अगर अपने आप को समझा भी लें, आपके बच्चों को आप कैसे बचाएंगे?
ऐसे में आपके पास एक ही चीज़ बचता है या एक ही चीज़, एक ही डिसीजन, एक ही निर्णय आपके लिए सही हो सकता है, और वो ये कि आप इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड से अपने आप को दूर ले जाएं, किसी हिमालय की गुफा में अपना जीवन व्यतीत करें, जो कि असंभव है। और अगर ये असंभव है तो फिर हमें अपने आप को प्रोग्राम करना होगा कि हम इसी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में रहते हुए, इसी सांसारिक जीवन में रहकर, इसी भौतिक जीवन में रहकर या भौतिक दुनिया में रहकर अपने जीवन को सुंदर बनाएं, अपने अचीवमेंट्स को प्रोफाउंड तरीके से उसे एक्सप्लेन करें, अपने unconscious mind को प्रिपेयर करें ताकि वो सही एक्शंस ले, सही निर्णय को सपोर्ट करे और सही एक्शंस लेते हुए सही रिजल्ट्स प्रोड्यूस करे। उन रिसोर्सेज तक हमारी अप्रोच बनाए जो कि हमारे आसपास हैं, क्योंकि नेचर ने किसी के साथ कोई भी डिफरेंशिएट नहीं किया। अगर कोई इंसान इस दुनिया में अरबपति है तो वो इसी दुनिया के संसाधन को उपयोग करके वो अरबपति अरबपति है। ऐसा नहीं कि उसने मंगल से कोई कुछ चीज़ उठाकर लेकर आ गया, वो शनि ग्रह से कोई चीज़ उठाकर ले गया और यहाँ पे अमीर बन गया, ऐसा नहीं है। इसी दुनिया में जो संसाधन थे उसका उसने उपयोग किया। आप ये कह सकते हैं कि उन उन, उन लोगों ने जनरेशन से इस चीज़ को आ, किया है या जनरेशन से वो डेवलप होते आए तब जाकर, ठीक है, आप आज से शुरू करें, आपके आने वाले जनरेशन इन चीज़ों को उपभोग करेंगे। क्या उनके प्रति हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं? क्या हमारे आने वाले जनरेशन इसलिए सफ़र करें क्योंकि वो हमारी जनरेशन है? No, we have to take the responsibility right now and we have to act accordingly. So आज हमें उन चीज़ों को तय कर लेना होगा कि हमारे बच्चे आखिर किस प्रकार के जीवन जिएंगे, आखिर उनके जीवन में क्या वो हासिल करेंगे, आखिर हमारा उनमें क्या योगदान होगा, हम उन्हें कितनी ऊंचाई तक ले जा सकते हैं, कहाँ तक हम उन्हें प्लेटफॉर्म दे सकते हैं, क्या लॉन्चर हम उनके लिए तैयार करके देंगे, ताकि जिन दुखों को हमने झेला है वो हमारे जो एक्सटेंशंस हैं, हमारे जो बच्चे हैं, उनके जीवन में वो चीज़ें ना आए। कई बार आप और मैं ऐसा सोचते हैं, लेकिन होता यह है कि हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाते, अप्रोप्रिएट एक्शन नहीं ले पाते इन चीज़ों के लिए। लेकिन अब बस, अब आपको ये एक्शंस लेने हैं और इसके लिए आपके unconscious mind को, अवचेतन मन को रिप्रोग्राम करना है। यहाँ एक बड़ा प्रमुख बिंदु है कि कैसे हम अपने ओल्ड नेगेटिव पैटर्न्स को या जो इंफॉर्मेशन स्टोर्ड हैं पैसे, हेल्थ, रिलेशनशिप, प्रोफेशन को लेकर, दुनिया, जीवन, दुनियादारी को लेकर, कैसे उन पैटर्न्स को हम रिप्रोग्राम करें, क्योंकि ये इतना आसान नहीं है। कई बार आप में से कई लोगों ने सेल्फ हेल्प किताबें पढ़ी होंगी, कितने मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुने होंगे, कितनी बार तो अच्छे सानिध्य में गए होंगे, कितनी बार तो अपने गुरुओं को सुना होगा, कितनी सारी चीज़ों को हमने ट्राई किया है, but we are failed to reprogram our subconscious mind और take appropriate action in this materialistic world, और हमें फेलियर का सामना करना पड़ा है। जब तक हम उनके सानिध्य में हैं, जब तक हम मोटिवेशनल स्पीकर्स को सुन रहे हैं, किताबें पढ़ रहे हैं, तब तक तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जैसे ही हम अपने जीवन में वापस आते हैं, ढाक के वही तीन पात, बैक टू पवेलियन।
इसका कारण है कि हम अपने चेतना और अपने अवचेतन मन के बीच जो अलाइनमेंट है वो ठीक से नहीं क्रिएट कर पा रहे। क्योंकि आपके अवचेतन मन को अगर आप रिप्रोग्राम करना चाहते हैं तो टेक्निकली जैसा मैंने कहा कि आपको ये समझना होगा हाउ इट वर्क्स और कैसे उसे आप रिप्रोग्राम कर सकते हैं। केवल सोच भर लेने से या पढ़ भर लेने से, केवल किसी को अच्छी, किसी की अच्छी बातों को सुन लेने से आप अपने unconscious mind को, अवचेतन मन को नहीं प्रोग्राम कर सकते, क्योंकि आपका जो अवचेतन मन है वो लॉजिकल नहीं है, वो रैशनल नहीं है। सो जो शब्दों को, जिन शब्दों को सुनकर आप मोटिवेट समझ रहे हैं, अपने आप को मोटिवेटेड समझ रहे हैं, एक्चुअली वो शब्द आपके Conscious Mind का गेम है, आपके Conscious Mind के स्तर तक ही वो है। जैसे ही थोड़ी देर में, चूंकि आपका Subconscious Mind memory स्टोरेज नहीं कर पाता, वो केवल कुछ समय के लिए memory को एक तरह से कह सकते हैं कि उसे अपनी memory में रख सकता है, तो कुछ पल के लिए आप मोटिवेटेड रहते हैं। जैसे ही वो चीज़ें आपके Conscious Mind से हटी, तुरंत ही आप डिमोरलाइज फील करते हैं, डिमोटिवेट फील करते हैं। उसका कारण है कि वो आपके एक्चुअल memory स्टोरेज में वो चीज़ें ट्रांसफर नहीं हुई, जो आपका अवचेतन मन है वहां तक वो चीज़ें नहीं पहुंची। अब यहां समझते हैं कि भाई ये ओल्ड पैटर्न को रिप्रोग्राम करना है तो उसमें चैलेंजेस क्या आती हैं। जैसा मैंने कहा अभी, चैलेंजेस जो सबसे पहले चैलेंजेस जैसा मैंने कहा वो है डिफरेंट लैंग्वेज। अभी मैंने जिसके बारे में बात किया, डिफरेंट लैंग्वेज यानी कि लॉजिकल माइंड, यानी आपका चेतन मन जिन चीज़ों को समझ रहा है या जिन चीज़ों को लर्न कर रहा है, परसीव कर रहा है, जरूरी नहीं कि वो आपके अवचेतन को भी पता हो। और ठीक उसी तरह जो चीज़ें आपके अवचेतन मन को पता हैं, जरूरी नहीं कि आपके चेतना को भी उसकी जानकारी हो। फॉर एन एग्जाम्पल, मान लो कि आपने वन फाइन मॉर्निंग आपने ये निर्णय लिया कि आज मैं नई गाड़ी खरीदूंगा और मैं खुद उसे ड्राइव करूंगा, जबकि आपको ड्राइविंग नहीं आती। इमेजिन करो आपने गाड़ी, गाड़ी खरीद ली और गाड़ी खरीदने के बाद लॉजिकली आपने किसी भी पर्सन से ये जानने का प्रयास किया कि भाई गाड़ी को चलाते कैसे हैं, और उसने आपको लॉजिकली ये बता दिया कि गाड़ी चलती कैसे है। पहले स्विच से स्टार्ट करना है, फिर उसे क्लच लेना है, फिर उसमें से गियर शिफ्ट कर कर उसे गियर लगाना, गियर पे डालना है, और फिर धीरे धीरे क्लच को छोड़ना है, एक्सेलेरेटर को लेना है और स्टीयरिंग को, हैंडल को, स्टीयरिंग को ठीक से संभालना है, और आप गाड़ी आपकी बढ़ने लगेगी और आप गाड़ी चलाने लगोगे। सो ये लर्निंग आपको दे दी गई। अब मुझे बताओ, क्या इस लर्निंग के जरिए जो अभी अभी आपने सीखा, आप क्या कार चला सकते हैं? एब्सोल्युटली नॉट। क्योंकि चेतना के स्तर पर आपको जानकारी मिल चुकी है कि गाड़ी कैसे चलाना है, कार कैसे ड्राइव करना है, बट अवचेतन मन उसके लिए प्रिपेयर नहीं है, अवचेतन मन ने उसे नहीं सीखा है। और अब अगर इस जानकारी के आधार पर, इस चेतन मन की जानकारी के आधार पर अगर आप ड्राइव करने जाएं, you will have a bigger accident. So don't drive.
ठीक उसी तरह अगर आपको तैरना सीखना है और मैंने सारे प्रक्रिया बता दी है कि भाई पानी में जाना है, फ्लोट करना है, हाथ को चलाना है, पैर को भी साइमल्टेनियसली मारना है और आप तैरना शुरू कर देंगे, क्या इस जानकारी के साथ आप पानी में कूद जाएंगे और कूद कर तैरना शुरू कर देंगे? Absolutely not. Subconscious mind has a different language to train itself for any action और एग्जीक्यूशन। और यही कारण है कि चेतना के स्तर पर हमारे पास सारी जानकारियां हैं। We know everything what we have to do. हमें क्या करना चाहिए, हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए, हम सभी को पता है। हमें अच्छी क्लीन फूड खाने चाहिए, हम सभी को पता है। हमें गुस्सा कम करना चाहिए, हम सभी को पता है। हमें प्रोफेशनली बेहतर एक्शंस लेने चाहिए, हम सभी को पता है। हम रोज निर्णय लेते हैं, क्या हम उन निर्णयों को एग्जीक्यूट कर पाते हैं? क्योंकि कॉन्शियसली तो हमने निर्णय ले लिया, लेकिन उसके लिए अवचेतन मन को कन्विंस करना हम भूल गए। हमें ऐसा लगता है कि हमने ये इन्फॉर्मेशन परसीव कर ली है तो अब जो है उस इन्फॉर्मेशन के आधार पे मैं जो भी डिसीजन ले रहा हूँ उसको मैं एग्जीक्यूट कर लूँगा। लेकिन एक, दो, तीन, चार, पाँच दिन उसके बाद बैक टू पवेलियन। आप कंसिस्टेंट नहीं रह सकते तब तक जब तक आपका अवचेतन मन आपके किसी भी डिसीजन को सपोर्ट ना कर रहा हो। वैसे ही कई चीज़ें आपके Sub-conscious Mind को पता है जो आपके Conscious Mind को नहीं पता। आपकी धड़कनें कैसे चल रही हैं, आपका ब्लड प्रेशर कैसे मेंटेन हो रहा है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम कैसे काम कर रहा है, आपकी पैंक्रियाज में कैसे फंक्शंस हो रहे हैं, आपके लीवर्स में कैसे फंक्शंस हो रहे हैं, आपके केमिकल एंड बायोलॉजिकल प्रोसेसेस जो आपके सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वो सारी प्रक्रियाएं कैसे चल रही हैं और कौन चला रहा है उसे। और एब्सोल्युटली आपका अवचेतन मन, क्योंकि चेतना के स्तर पर आप, आप उसे डील नहीं कर सकते, आप अपनी धड़कनों को आगे पीछे नहीं कर सकते, आप अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को हैंडल नहीं कर सकते, डील नहीं कर सकते चेतना के स्तर पर, जानबूझकर नहीं कर सकते आप। ये सारी चीजें आपका अवचेतन मन चला रहा है। इस वक्त जब आप चेतना के स्तर पर मेरी बातों को सुनने और समझने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक उसी वक्त आपकी मेटाबॉलिज्म काम कर रही है, आपका प्रेशर मेंटेन हो रहा है, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन, क्योंकि उन पैटर्न्स को आपके Unconscious Mind ने लर्न किया हुआ है जिसकी जानकारी आपके प्रेजेंट अवेयरनेस को नहीं है। आप इस वक्त जानबूझकर अपनी सांसों को नहीं चला रहे, आप अपने हार्ट रिदम को नहीं चला रहे, आप अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को नहीं चला रहे। That is completely autonomous. So कहने का मतलब यह है कि कई बार जिन चीज़ों की जानकारी आपके चेतना को है, जरूरी नहीं कि उसकी जानकारी अवचेतन मन को हो, और जिस चीज़ों, जिन चीज़ों की जानकारी आपके अवचेतन मन को है, जरूरी नहीं कि चेतना को हो। तो कई बार जो आपको लगता है कि नहीं मुझे ये जानकारी मिल गई है तो मेरा अवचेतन मन तो मेरा सपोर्ट मुझे करना ही चाहिए, ऐसा नहीं है। कई बार उसके काउंटर पार्ट्स आपके Sub-conscious Mind में पड़े हैं। अब जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि पैसों को लेकर हमें कहा जाता है कि पैसे का तुम क्या करोगे, बचपन से डांट पड़ती है, पैसों का तुम क्या करोगे, पैसा बुरी चीज़ है, पैसा बुरी आदतें लेकर आता है। तो होता क्या है, कहीं ना कहीं हमारे अंदर पैसों को लेकर एक नफरत भर जाती है। कहावतें भी हमें ये कहा, कहा गया कि भाई पैसा जो है वो भगवान नहीं है, पैसा सब कुछ नहीं होता, कफन में जेब नहीं होते, सिकंदर खाली हाथ गया।
फिल्मों में विलन्स भी दिखाए जाते हैं, वो पैसे वाले होते हैं। सो कहीं ना कहीं हमारे मन में एक रूप प्रारूप बनाया गया है, गठित किया गया है कि भाई पैसा जिसके पास है वो विलन्स हैं। ऐसे में और एक दूसरा काउंटर पार्ट हमारे पास है, हमारे माँ बाप हमेशा कहते हैं you have to become a hero, तुम्हें एक हीरो बनना है समाज में। सो ऐसे में हमारे मन में होता है कि अगर हमें हीरो बनना है तो हमें वो जो फिल्मी हीरो हैं उनकी तरह स्ट्रगल करना है पूरी लाइफ, और अगर हम पैसे के पीछे भागेंगे तो हम विलन्स बन जाएंगे। सो, ऐसे में आपके अंदर मनी anxiety क्रिएट हो जाएगी। अब ये आपके अवचेतन मन में पड़ा है, जब भी पैसे को लेकर कोई अपॉर्चुनिटी आएगी आपका Subconscious mind ड्रैग करेगा, आपको फियर देगा, आपका कॉन्फिडेंस लूज करेगा, आपके अंदर में ऐसे नेगेटिव इमोशंस क्रिएट करेगा जहां पे आपको पसीने आएंगे, जहां आपके पैर और घुटने कांपेंगे, जहां आपके हथेली कांपेगी, जहां आपकी आवाज़ें कांपनी शुरू हो जाएंगी। आप उन चीज़ों के साथ पूरी तरह से जुड़ ही नहीं पाएंगे जहां वो अपॉर्चुनिटी है जिसके जरिए आप कुछ पैसे कमा सकते हैं या दौलतमंद बन सकते हैं। सो ये है आपके नेगेटिव पैटर्न्स। सो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है that they both mind have different languages. So we have to understand the language, how to communicate with each other. So ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली चीज़ यहाँ पे जो सबसे बड़ी चीज़ है, जैसा मैंने कहा अब तक, ये जो हमारा चेतन और अवचेतन मन है, मन है, इसके बीच में जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है, इसमें एक बहुत बड़ा अंतर है। आपका जो चेतन मन है उसके पास आपके पूरे मन की शक्ति का केवल तीन और तीन से पाँच प्रतिशत हिस्सा है, जबकि आपके अवचेतन मन के पास पंचानवे से संतानवे प्रतिशत आपकी जो मानसिक शक्ति होती है वो उसके पास होता है, या मन की शक्ति उसके पास होती है। नेचर ने हमारे अब unconscious mind को सबसे ज़्यादा शक्तियां दी हैं। इसके पीछे का कारण क्या है? बहुत सिंपल। अभी अभी मैंने आपको बताया कि आपका अवचेतन मन आपके शारीरिक प्रक्रिया को डील करता है, आपके जीवन को चलाने के लिए जो सर्वाइवल matrix हैं, आपके लीवर का फंक्शन करना, पैंक्रियाटिक को ऑर्डर में चलाना, आपके आंतों को रन करना, आपके मेटाबॉलिज्म को रन करना, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को, आपके हार्ट रिदम को, आपके ब्लड प्रेशर को, आपके बॉडी टेम्परेचर को, तो ये जो सारी चीज़ें हैं आपके सर्वाइवल matrix में सबसे इंपॉर्टेंट है। आपका जिंदा रहना बहुत इंपॉर्टेंट है और जिंदा रहने की प्रक्रिया को सही ढंग से चलाना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ कि जब आप अवचेतन, पूरी तरह से अवचेतन अवस्था में, यानी कि जब आप नींद में हैं, तब भी ये प्रक्रिया चलती रहती है। तब भी आपके सर्वाइवल matrix में आपके जीवन को चलाने के लिए जितने भी केमिकल बायोलॉजिकल प्रोसेसेस हैं, ऑर्गेनिक प्रोसेसेस हैं, वो सभी काम करती हैं, जबकि आप चेतना में नहीं हैं, आप पूरी तरह से निंद्रा में हैं। और वो भी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन बिना थके और बिना रुके। आपका जीवन जब से शुरुआत हुआ और जब तक अंत होगा, इसमें चाहे 100 साल लगे, 120 साल लगे, 60 साल, 70 साल, बिना रुके और बिना थके आपका Subconscious mind लगातार आपके सर्वाइवल matrix को चलाता रहता है। सो यही कारण है कि नेचर ने उसे सबसे ज़्यादा शक्तियां दी हैं, क्योंकि उसके पास सारे इंपॉर्टेंट काम दिए गए हैं। उसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन बिना थके रुके काम करता रहे। अगर आपके अवचेतन मन ने अगर थोड़ा भी रेस्ट ले लिया तो प्रैक्टिकली आप रेस्ट इन पीस हो जाएंगे। चेतना के स्तर पर आप 10 दिन में 10 बार सो लें चलेगा, बट अवचेतन स्तर पर अगर आप एक सेकंड के लिए चूक जाएंगे तो आप you will face death.
सो, जब इतने इंपॉर्टेंट काम आपके अवचेतन मन को दिया गया है तो उसके पास शक्तियाँ भी ज़्यादा दी गई हैं। और यही कारण है कि कई बार जो आपके अवचेतन में मन में पड़ी जो लर्निंग है, जो मेमोरीज हैं, जो उसके अपने पास्ट जिसको कह सकते हैं एक्सपीरियंसेस हैं, उसके आधार पे वो किसी भी वक्त आपके चेतन निर्णय को, चेतन स्तर पर, चेतना के स्तर पर लिए गए निर्णय को ओवरराइट कर सकता है, लेकिन आप उसके निर्णय को ओवरराइट नहीं कर सकते। वेरी सिंपल, मैंने अभी अभी आपको बताया। आपने एक निर्णय लिया कि मैं कल सुबह जल्दी उठूंगा, मैं एक्सरसाइज करूंगा, मैं गुड गुड फूड खाऊंगा, मैं गुस्सा कम करूंगा, सब कुछ ठीक है, बट ये बात अवचेतन मन को पता नहीं है और आपने ये निर्णय ले लिया और आपने इस चीज़ को मान लिया थोड़ी देर के लिए कि मैं इसको एग्जीक्यूट करूंगा, लेकिन चूंकि अवचेतन मन ज़्यादा शक्तिशाली है, आप फोर्सफुली उसे फोर्स नहीं कर सकते या उसे मजबूर नहीं कर सकते आपके डिसीजन को एग्जीक्यूट करने के लिए, क्योंकि आप ताकत में कमज़ोर हैं, यानी आपका चेतन मन जो है वो ताकत में कमज़ोर है। इन दोनों के बीच अगर आप कॉन्ट्राडिक्टरी रिलेशन क्रिएट करने का प्रयास करेंगे, जबरदस्ती अपने आप को कहेंगे नहीं मैं तो सुबह उठ के एक्सरसाइज करूंगा ही, कोई नहीं रोक सकता मुझे, जो कि नॉर्मली मोटिवेशनल स्पीकर्स करते हैं आपके साथ, you can, you can, you can, you can't if you are not convinced your convinced your subconscious mind. अगर आप जोर जबरदस्ती करेंगे आपको दिक्कत आएगी। ठीक उसी तरह की लर्निंग आपने कॉन्शियसली ले ली गाड़ी चलाने की और अब आप ऑडी में बैठ गए हैं और उसे 120 की स्पीड में भगा रहे हैं, you will get, you will have accident. So similarly आपने निर्णय ले लिया कि कल सुबह से मैं एकदम से शेड्यूल मेंटेन करूंगा, एकदम से रूटीन मेंटेन करूंगा, और आपका अवचेतन मन को आपने प्रोग्राम उसे कन्विंस नहीं किया, आपके अवचेतन मन को, वो रिटेलिएट करेगा और जब वो रिटेलिएट करेगा तो वो आपको किसी भी वक्त हरा देगा। और यही कारण है कि हमारे निर्णय दो चार दस दिन में हम बदल देते हैं, या जिसको कह सकते हैं कि हम उसे छोड़ देते हैं। हमें छोड़ना पड़ता है, ना चाहते हुए भी छोड़ना पड़ता है। अचानक से आपको आलस आना शुरू होगा, अचानक से वो सेंसेशन आपके बॉडी में आएगी, अचानक से कहीं दर्द होना शुरू होगा, अचानक से आप बीमार पड़ना शुरू हो जाएंगे। कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि आपकी डेली एक्टिविटीज़ को आपको छोड़ना पड़ेगा, आपके डिसीजंस को आपको, अच्छे निर्णयों को भी, चाहे वो लॉजिकली कितने भी करेक्ट क्यों ना हो, उन्हें आपको छोड़ना पड़ेगा। So basic point is that if you want to execute everything what you want in your life, आप अपने हर एक डिसीजन को सही ढंग से अगर परस्यूट करना चाहते हैं, सही ढंग से अगर उसे कंसिस्टेंट रखना चाहते हैं ताकि आप बेहतर रिजल्ट हासिल कर सकें, तो you have to convince your subconscious mind. और एक बार अगर आपने ये कर लिया, अपने अवचेतन को अगर उस चीज़ से कन्विंस कर लिया, you don't have to worry about the actions. ठीक जिस प्रकार आपने पेन और पत्थर से बचने के लिए एक्शंस लिए थे, जहां आपने हथेली को मूव किया और पूरे बॉडी को मूव किया था, ठीक अप्रोप्रिएट एक्शन आपका अवचेतन मन लेना शुरू कर देगा। You don't have to teach them every time, हर वक्त आपको उसे बताने की जरूरत नहीं है। ठीक उसी तरह जब आप गाड़ी चलाना सीख जाते हैं तो उस वक्त आप कई बार देखते हैं कि बिजी ट्रैफिक में भी आपका कोई अर्जेंट फ़ोन आ गया, कॉल आ गया, तो आप कॉल पे भी बात कर रहे होते हैं, गियर भी शिफ्ट कर रहे होते हैं, क्लच भी डायरेक्ट सही समय पर ले रहे होते हैं, एक्सीलेटर भी कंट्रोल्ड वे में आप दबा रहे होते हैं, स्टीयरिंग भी आप ठीक से हैंडल कर रहे होते हैं। कई बार सड़कों में गड्ढे आते हैं उसी दौरान, तो आप उन गड्ढों के साथ भी अच्छे से डील करते हैं और घर आसानी से पहुंच जाते हैं, because you have trained your subconscious mind.
So the basic point is that if you want to pursue your decisions, if you want to achieve your outcomes, if you want to have a wonderful life, you have to reprogram your subconscious mind. जब आप इन दोनों ही मन को अलाइन करना सीख जाएंगे, what you will have? You will have the hundred percent, you can use the hundred percent power of it. आप अपने मन की 100% शक्तियों का उपयोग करना शुरू कर देंगे और जब ऐसा होगा तो आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। So the main point is that you need to align both of them. दोनों को अलाइन करना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात, इन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करना पड़ेगा। अब वो हम कैसे कर सकते हैं, how to reprogram, मुद्दा ये आता है। दोस्तों, चार ऐसे तरीके हैं जिसके जरिए हम अपने Sub-conscious Mind को रीप्रोग्राम कर सकते हैं। सबसे पहला, लॉजिकल एविडेंसेस। यहाँ हो सकता है कि आपके मन में एक ख्याल आए कि जब हमारा अवचेतन मन लॉजिकल है ही नहीं तो ऐसे में उन्हें उसे लॉजिकल एविडेंस की क्या आवश्यकता है। एक्चुअली आपके Sub-conscious Mind को किसी भी प्रकार के लॉजिकल एविडेंसेस की जरूरत नहीं होती, लेकिन चूंकि आपका कॉन्शियस मन, चेतन मन, आपके Sub-conscious Mind तक चीज़ों को पहुंचाने के दरवाजे पर बैठा एक चौकीदार की तरह होता है, तो ऐसे में आपके कॉन्शियस बायसेस को या लॉजिकल इम्प्रिंट्स को तोड़ना बहुत आवश्यक है। सो, जब आप अपने Sub-conscious Mind को नए सिरे से प्रोग्राम करना चाहेंगे या रीप्रोग्राम करना चाहेंगे, उस वक्त आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आप जिन तथ्यों को संदेश के रूप में अपने अवचेतन तक पहुंचाना चाहते हैं उसमें उनमें लॉजिकल एविडेंसेस हो, यानी कि वो बात तथ्यात्मक हो। अन्यथा आपका कॉन्शियस बायस उन तथ्यों को रिफ्यूट करेगा और उसे आपके अवचेतन तक पहुंचने से पहले ही डिलीट कर देगा, या कहें तो सिरे से खारिज कर देगा। दोस्तों, दूसरा जो महत्वपूर्ण तरीका है वो है अथॉरिटेरियन सजेशन। हमारा माइंड अपने पास्ट के अनुभव के आधार पर जिन लोगों को अथॉरिटी मानता है, यानी जिनकी अथॉरिटी हमारे माइंड के अंदर ऑलरेडी बिल्ट है, जिन्हें हम लोकल मॉडल एक्सेलेंस भी कहते हैं। लोकल मॉडल एक्सेलेंस यानी हमारे लोकेलिटी में जो भी मॉडल हमारे लिए एक्सेलेंट हैं, यानी जिन्हें हमारा मन इमोशनली जिनके साथ अटैच्ड है या जिनको वो एक तरह से प्रज्ञ मानता है, महत्वपूर्ण पर्सनालिटी के रूप में देखता है, उनकी बातें आपके कॉन्शियस बायस को या फिर आपके लॉजिकल फिल्ट्रेशन को एक तरह से बाईपास कर जाती है और वो सीधे जाकर आपके अवचेतन मन में एक गहरी पैठ बना लेती है। दोस्तों, यही कारण है कि बचपन से जो हमारे लोकल मॉडल एक्सेलेंस रहते हैं, जैसे कि माता-पिता, teachers, good friends, good relatives, इनकी बातें सीधे हमारे जहन में या हमारे अवचेतन मन के स्टोरेज में जाकर वो इम्प्रिंट हो जाती हैं, जिनका प्रभाव लाइफ लॉन्ग हमारे डिसीजंस पे पड़ता है। So authoritarian suggestions are very important while reprogramming your subconscious mind. तीसरा एक महत्वपूर्ण जरिया है जिसके जरिए हम अपने Sub-conscious Mind को रीप्रोग्राम कर सकते हैं, that is called hammering. Hammering का मतलब है सिंपल रिपीटेशन।
अगर आप किसी एक चीज़ को बार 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 करें तो धीरे धीरे आपका अवचेतन मन उन चीज़ों को, उन तथ्यों को लेकर रिप्रोग्राम हो जाता है और फिर अकॉर्डिंगली वो एक्ट करना शुरू करता है। It's a little boring process क्योंकि इसमें परसिस्टेंसी की बहुत आवश्यकता होती है। इसीलिए कई बार कहा जाता है कि if you are persistent enough and consistent enough you will achieve success. कभी ना कभी कहीं ना कहीं जाकर आपको सफलता हासिल होगी। सो परसिस्टेंसी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हैमरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा एक जो चौथा तरीका है जिसके जरिए हम अपने अवचेतन मन को रिप्रोग्राम कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड हिप्नोसिस। अगर हिप्नोसिस का हम इस्तेमाल करें, हिप्नोसिस को हम अच्छे तरह से अगर यूज़ करें तो बाकी के तीन प्रोसेसेस को हम आसान बना सकते हैं। ये एक ऐसा जरिया है जहां आप किसी भी तथ्य को लेकर किसी भी वक्त अपने अवचेतन मन को रिप्रोग्राम कर सकते हैं या उसे कन्विंस कर सकते हैं to take positive and appropriate action. दोस्तों, अगर इन चारों तथ्यों को एक्यूमुलेट कर दिया जाए तो एक नाम उभर के आता है, that is called NLP, neuro linguistic programming, a greatest and prominent mind training tool in this world right now. NLP एक ऐसा टूल है जिसके जरिए आप अपने माइंड को रीप्रोग्राम करने में एस्टोनिशिंगली सफलता प्राप्त कर सकते हैं। It is a kind of neurological communication which can help you to align your conscious and subconscious mind. दोस्तों, अगर आप nlp को बेहतर तरीके से समझना चाहते हैं, अगर आप जानना चाहते हैं कि nlp आपकी किस प्रकार मदद कर सकती है आपके जीवन को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म करने में, सो आई वुड इंसिस्ट कि आप इस वक्त वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, जहां आप मेरी एक बेहतरीन NLP फाउंडेशन कोर्स एक्सेस कर सकते हैं, जहां मैंने इन तथ्यों के अलावा कई ऐसे टॉपिक्स कवर किए हैं जिसके जरिए आप ये जान पाएंगे that what is NLP and how it works. इसके अलावा पिलर्स ऑफ nlp के बारे में आप जान सकते हैं कि भाई पिलर्स को किस आधार पे nlp आपके जीवन को ट्रांसफॉर्म कर सकती है, आखिर वो आधार क्या हैं और उन आधारों को हम कैसे बेहतर तरीके से प्रोफाउंडली तैयार करें ताकि हम nlp का बेहतर उपयोग कर सकें अपने माइंड को रीप्रोग्राम करने के लिए और इस दुनिया में आज के वक्त के मुताबिक अपने अचीवमेंट्स को हासिल करने के लिए। इसके अलावा आप एक और बहुत महत्वपूर्ण तथ्य जानेंगे, that is called perspective creates our inner reality. हमारे जो पर्सपेक्टिव है, हमारा जो नज़रिया है, किस प्रकार हमारे इनर वर्ल्ड को एक तरह से डिज़ाइन करती है, क्रिएट करती है। इसके अलावा जो हमारा फिल्ट्रेशन सिस्टम है to perceive something and store something, इस प्रोसेस को आप पूरी तरह से समझेंगे, जहां आप ये समझेंगे कि पास्ट में जो चीज़ें आपने परसीव की हुई हैं उनमें कमियां कहाँ हैं, उनमें फ्लॉज कहाँ हैं, और फिर उसे आप ट्विस्ट एंड टर्न देकर उसमें थोड़ा सा बदलाव लाकर आप अपने जीवन को पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। इसके अलावा अगली चीज़ जो आप जानेंगे that is called subconscious imprints regulates our health, money and relationship. किस प्रकार जो हमारे पास्ट के सबकॉन्शियस इम्प्रिंट्स हैं हमारे मनी, हेल्थ एंड रिलेशनशिप को पूरी तरह से कंट्रोल करते हैं और कैसे आप उनमें बदलाव करके आज अगर आपको आपके मॉनेटरी लेवल पर या आपके हेल्थ के लेवल पर या रिलेशनशिप के एस्पेक्ट में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी हो रही है, कोई दिक्कतें आ रही हैं, तो आप उन्हें पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा sub modalities of thought and its impacts in our emotions and behaviour. हमारे जो विचार हैं उसकी अपनी एक फंक्शनैलिटी है, उसकी अपनी एक मोडालिटी है। अगर उसके बारीकियों को हम समझ लें, जिसे हम सब मोडालिटी कहते हैं nlp की दुनिया में, तो आप उन थॉट्स को पूरी तरह से बदल सकते हैं, उसके मीनिंग को बदल सकते हैं और उन्हें, उन्हें बदलते हुए आप अपने इमोशंस एंड बिहेवियर को बदल सकते हैं पूरी तरह से। So how to change your behaviour and emotion. जब भी आप बुरा अनुभव कर रहे हैं या जब कभी भी आपको ऐसा लगता है कि मेरे हैबिट्स एंड बिहेवियर्स अप्रोप्रिएट नहीं हैं टू अचीव माई गोल्स, तो आप उन्हें बदल सकते हैं। इसके अलावा अगली चीज़ जो आप जानेंगे that is called belief system, how it forms and its impact. किस प्रकार हमारा जो यकीन है वो बनता है, हमारी धारणाएं बनती हैं और किस प्रकार उनका महत्वपूर्ण प्रभाव होता है हमारे डिसीजंस, एक्शंस हमारे लाइफ में, और कैसे हम उन्हें बदलें, क्या तरीके हों जिसके जरिए हम पुराने यकीन को, जो लिमिटिंग बिलीफ्स हैं, उसे हम बदलें और नए मजबूत बिलीफ्स तैयार करें ताकि हम अपने जीवन में थ्राइव कर सकें। इसके अलावा आप जानेंगे how subconscious outcome can bring all the happiness in your life. अगर आप अपने आउटकम को अपने सबकॉन्शियस यानी कि अवचेतन मन में इम्प्रिंट कर दें तो फिर आप उनके शक्तियों को भी, उसके शक्तियों को भी इस्तेमाल कर पाएंगे और ऐसे में आप अपने 100% एबिलिटी के साथ किसी भी एक्शंस को अप्रोप्रिएटली, अ, परस्यू कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली आप रिजल्ट्स हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगली चीज़ जो आप जानेंगे that is called neurological level alignment. कैसे आप अपने मन, वचन और कर्म को, कैसे आप अपने माइंड, बॉडी एंड brain को पूरी तरह से अलाइन करें ताकि जब कभी भी आप कोई एक्शन ले रहे हैं तो उसमें जो कमियां हैं, जो फ्लॉज हैं, उन्हें आप दूर कर सकें और पूरे मन के साथ पूरी तरह से कॉन्ग्रुएंस में आके पूरी तरह से फोकस्ड होकर अपने जीवन में एक्शंस लें और बेहतरीन रिजल्ट्स हासिल करें। दोस्तों, इस कोर्स को करने के बाद अल्टीमेटली जो आप हासिल करेंगे उसमें जो सबसे पहली चीज़ है that is called healthy mind and body. Number 2, mental peace. सबसे इंपॉर्टेंट, पूरी दुनिया की दौलत एक तरफ और मानसिक शांति एक तरफ। सो, मानसिक शांति के साथ जब आप कोई एक्शन लेते हैं, कोई डिसीजन लेते हैं, 100% उस एक्शन एंड डिसीजन में सफलता निहित होती है और ऐसे में आपको सफल होने से कोई रोक नहीं सकता। इसके अलावा तीसरी चीज जो आप हासिल करेंगे that is called internal motivation या इनर मोटिवेशन। कई बार हम इन्फ्लुएंस और मोटिवेशन में फ़र्क करना भूल जाते हैं या नहीं जानते कि इसमें फ़र्क क्या है। लोगों के अच्छे बोलने से, लोगों की अच्छी बातें करने से, लोगों की अच्छी किताबें पढ़ने से हम इन्फ्लुएंस तो होते हैं कि वाह साहब सामने वाले ने कितनी अच्छी बात कही, वाह साहब सामने वाले ने तो बिल्कुल सही कहा, बट ये इसे हम इन्फ्लुएंस की कैटेगरी में रखेंगे, मोटिवेशन के कैटेगरी में नहीं, because motivation should come from within. आपके भीतर से मोटिवेशन आना चाहिए, आपके भीतर से ये आवाज़ आनी चाहिए कि that you are perfect, that you are great, you are fantabulous. आपके डिसीजंस और एक्शंस बेहतरीन होते हैं, यू आर द चैंप। ये आवाज़ें जब आपके अंदर से आएंगी, that is actually called motivation.
और एक बार अगर ये आवाज़ें आनी शुरू हो गई दोस्तों, मेरा यकीन मानना आप जीवन में कभी भी डीमोटिवेटेड नहीं होंगे। So the inner motivation you will get from this course. इसके अलावा last but not least, peak performance. आप किसी भी इन तीनों तथ्यों को जब आप बेहतर तरीके से जज्ब करेंगे, जब आप एब्जॉर्ब करेंगे और जब उन्हें अनुभव करेंगे, तो ऑब्वियस है कि आपके परफॉर्मेंस में एक बेहतरी दिखाई देगी, एक एक्सपर्टीज दिखाई देगी। आप एक एक्सपर्ट तरीके से चीज़ों को एग्जीक्यूट करेंगे और फिर सफलता आपकी कदम चूमेगी। दोस्तों, इन चीज़ों को आप हासिल कर सकते हैं और आज और अभी हासिल कर सकते हैं। Just you have to take an small action. करना क्या है, सिंपली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को इस वीडियो के नीचे चेक करें और वहां पे चेक करते हुए देखें लिंक पड़ी है, वहां से जाकर आप NLP फाउंडेशन कोर्स वाली लिंक पे क्लिक करें and you can buy this course with a great offer price. एक मिनिमम मिनिमम प्राइस पे आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं और जीवन में ट्रांसफॉर्मेशन का आनंद ले सकते हैं, शक्तिशाली बदलाव को महसूस कर सकते हैं। With best wishes, this is Sandeep Kumar signing off signing off. मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, पसंद आ रही वीडियो को शेयर जरूर करें अपने रिलेटिव, अपने दोस्तों, अपने बिलवेड वंस के साथ। ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में फिर से दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।